मैं चैप्टर MS Paint को लेकर आया हूँ, जिससे मैं टेक्स्ट बुक से कुछ टॉपिक को कवर अप करूँगा जो मैंने अभी तक नहीं किया है। तो हमने अपने प्रीवियस क्लास में कुछ basic about MS Paint cover up किया था, बट आज हम लोग टेक्स्ट बुक से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी कवर अप करेंगे ताकि हमारा चैप्टर सही से ओवर हो जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आज हम लोग पहला टॉपिक जो कवर अप करने वाले हैं that is all about moving and copying object. तो चलो देख लेते हैं मूविंग एंड COPYING OBJECT किस तरीके से पॉसिबल हो पाता है इन MS Paint. तो फर्स्ट ऑफ ऑल सभी बच्चे MS Paint को ओपन कर लोगे। एज सुन एज तुम MS Paint को ओपन करोगे तो you will be getting this kind of white colour screen in front of you. अभी किसी ऑब्जेक्ट को अगर मुझे कॉपी करना है और मूव करना है तो how to do that. मान लो कि मुझे किसी एक इमेज को कॉपी और मूव करना है। मान लो ये जो इमेज है ये ये वाला इमेज है जिसे मुझे कॉपी और मूव करना है। तो मैंने इस वाले इमेज को ओपन कर लिया है तुम्हारे सामने फर्स्ट ऑफ ऑल। तो देखो तुम्हारे सामने ये वाला इमेज ओपन हो चुका है जिसे मैं अभी कॉपी करना चाहता हूँ। तो कॉपी करने के लिए what you can do is that कि फर्स्ट ऑफ ऑल तुम यहाँ पे इस इमेज को, सबसे पहले तुम्हारा जो इमेज है इस इमेज को तुम क्या कर सकते हो, ये तुम्हारा व्हाइट कलर का स्क्रीन हो गया और तुम्हारा ये इमेज सेलेक्ट हो गया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुम यहाँ पे सेलेक्ट टूल जो तुम्हारे सामने दिख रहा है, तो with the help of select tool एक रेक्टेंगुलर बाउंड्री तुम्हें सेलेक्ट करना है। जैसे मान लो कि मैं इस इमेज का ओनली सन वाले पोर्शन को ही कॉपी करना चाहता हूँ। तुम रेक्टेंगुलर टूल से क्या कर सकते हो, सन वाले पोर्शन को ओनली सेलेक्ट कर सकते हो और उसे इस तरीके से रख सकते हो। एज सुन एज सन वाला पोर्शन तुम्हारा इस तरीके का हो जाएगा, डॉटेड लाइन में आ जाएगा, तुम क्या कर सकते हो, यहाँ पे कॉपी ऑप्शन तुम्हें दिखाई दे रहा है, या तुम कंप्यूटर से कंट्रोल प्लस सी का शॉर्टकट भी यूज कर सकते हो। एक्चुअली तुम बच्चे बहुत छोटे हो, क्लास थ्री में पढ़ते हो, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग शॉर्टकट की बाद में पढ़ेंगे, बट अभी यहाँ पे हम लोग कॉपी करने वाले हैं। तो एज सुन एज हम लोग कॉपी ऑप्शन में क्लिक करेंगे, इसी का पोर्शन जो है तुम्हारा सेम टू सेम पोर्शन हमारे सामने कॉपी हो जाएगा। ये कॉपी एक्चुअली क्लिपबोर्ड में होता है, जिसके बारे में मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। मैं एज सुन एज ये वाला पोर्शन कॉपी हो गया, इसका एक डुप्लीकेट तैयार हो चुका होगा जो अभी हम लोग देख सकते हैं एज सुन एज हम उसे पेस्ट करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे तुम पेस्ट ऑप्शन में क्लिक कर सकते हो और पेस्ट पे क्लिक करने के साथ साथ तुम्हारा डुप्लीकेट कॉपी यहाँ पे आ चुका है। तो तुम देख पा रहे हो कि तुम्हारे इमेज का इतना पोर्शन जो मैंने कॉपी किया था वो पोर्शन अभी मेरे सामने पेस्ट हो चुका है। और अभी मैं इस वाले पोर्शन को कहीं पर मूव करा सकता हूँ। तो in this particular way I can copy a portion of an image and then after I can move any portion of the image to some other portion also. इस तरीके से मैं किसी भी पोर्शन को मूव भी करा सकता हूँ समवेयर। अगर मैं चाहता हूँ कि इतना जो पोर्शन मैंने जो कॉपी किया इसे अगर मैं दूसरे पोर्शन में भी लगाना चाहता हूँ तो I can port it, I can do anything with that copied portion. तो अभी ये जो पोर्शन जो मैंने कॉपी किया है ये ये वाला पोर्शन हो गया और जब मैंने उसे पेस्ट किया तो यहाँ पे वो आ चुका है। अभी इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि हम ये कितने बार पेस्ट कर सकते हैं। हम जितने बार पेस्ट बटन दबाएंगे ये पेस्ट होता ही रहेगा, ठीक है। तो एज सुन एज हम पेस्ट ऑप्शन दबाएंगे ये तुम्हारा पेस्ट होता ही रहेगा। तो जितने बार तुम पेस्ट दबाओगे वो तुम्हारे सामने वापस दोबारा आ जाएगा। इस तरीके से हमने पेस्ट करना सिखाया। और मैं तुम्हें दूसरा पोर्शन भी पेस्ट कॉपी और पेस्ट करना सिखाऊंगा।
मान लो कि तुम फिर से रेक्टेंगुलर टूल यूज करो और तुम चाहोगे कि तुम इतना पोर्शन को क्या करना चाहते हो, कॉपी करना चाहते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमने सेलेक्ट कर लिया जो पोर्शन तुम्हें कॉपी करना था and then after choose the option copy. इसके बाद तुम पेस्ट ऑप्शन में जा सकते हो और पेस्ट दबा सकते हो। देखो तुम्हारे सामने वो कॉपीड पोर्शन का दूसरा वर्जन आ चुका है जो कि जिसको तुमने पेस्ट किया है। तो इस तरीके से हम इसे बहुत बार पेस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू our wish. समझ में आया? तो इस तरीके से हम किसी भी पोर्शन को कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। So this is our first section, that is copying and moving an object out. Hopefully तुम्हें पहला वाला पोर्शन समझ में आ गया होगा। सिमिलरली अभी मैं तुम्हारे दूसरे वाले पोर्शन में जा रहा हूँ जिसका मतलब है UNDO एंड REDO. तो बच्चे स्पेलिंग को सही से पढ़ना, स्पेलिंग में लिखा हुआ है UNDO एंड दूसरा वाला स्पेलिंग लिखा हुआ है REDO. तो UNDO एंड REDO का मतलब क्या होता है? मानो कि मैंने किसी भी चीज को पेस्ट किया और ये मैंने लास्ट टाइम जो पेस्ट किया था वो ये वाला पोर्शन था, उसके पहले मैंने पेस्ट किया था ये वाला पोर्शन, उसके पहले मैंने ये वाला पोर्शन पेस्ट किया था, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन। मैं भी चाहता हूँ कि मैं इन सब चीजों को वापस लेके जाऊँ और मैं पेस्ट नहीं करना चाहता, because कभी-कभी हमसे गलती से भी पेस्ट हो जाती है, हमें दो बार पेस्ट करना था, हमने तीन बार गलती से कर दिया है। So what we can do is that कि हम यहाँ पे REDO ऑप्शन या UNDO ऑप्शन में जा सकते हैं। UNDO का मतलब होता है कि किया हुआ किसी भी काम को दोबारा सही करना, that is UNDO, मतलब वापस जाना। UNDO मतलब पीछे जाना होता है। तो UNDO एंड REDO करने के लिए तुम देख सकते हो तुम्हारे स्क्रीन पर एकदम टॉप के तरफ यहाँ पे तुम्हें एक ऑप्शन मिल रहा है जो कि एक एरो टाइप का है, जो कि थोड़ा सा टेढ़ा है। इस वाले ऑप्शन में लिखा हुआ है UNDO और इसका शॉर्टकट की भी लिखा हुआ है कंट्रोल जेड। तो आइदर तुम कीबोर्ड से कंट्रोल जेड दबा सकते हो या तुम अगर UNDO दबाओगे तो लास्ट वाला जो इमेज जो तुमने पेस्ट किया था वो वापस चला जाएगा। देखो वापस चला गया। फिर से मैंने एक बार दबाया, ये वापस चला गया। फिर से मैंने और एक बार दबाया, वापस चला गया। फिर से और एक बार दबाया, वापस चला गया। फिर से और एक बार दबाया, वापस चला गया। तो इस तरीके से ये चीज तुम्हारा वापस चला गया। बट एक्चुअली मैंने ये प्रोसेस करने के बाद मुझे फील हुआ कि नहीं नहीं नहीं, मुझे चाहिए था वापस, तो मैंने क्यों गलती से किया। तो मैं यहाँ पे REDO कर सकता हूँ। REDO करने से वो चीज दोबारा वापस आ जाएगा। तुम देख पा रहे हो ये चीज दोबारा वापस आ रहा है because मैंने इसे UNDO किया था और UNDO किए हुए चीज को हम लोग REDO कर पाते हैं। तो दोनों में डिफरेंस ये है कि अगर तुम UNDO करोगे तो लास्ट से स्टेप शुरू होता है, पहले तक जाता है। तो लास्ट से स्टेप मैंने शुरू किया और मैं पहले तक जा रहा हूँ, और अगर मैं REDO करूंगा तो पहले स्टेप से मैं लास्ट स्टेप तक जाऊंगा। तो ये तुम्हारा मेन डिफरेंस होता है UNDO और REDO के बीच में। तो ये UNDO और REDO हम लोग क्यों यूज करते हैं, because कभी-कभी हम लोग गलतियां करते हैं तो हम चाहते हैं कि हम पिछले वाले स्टेप में वापस आ जाएं। तो अगर हम लोग पिछले वाले स्टेप में वापस आना चाहते हैं तो हम लोग UNDO या REDO कर सकते हैं। चलो अभी मैं तुम्हें एक एग्जांपल दिखाता हूँ UNDO और REDO का। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मान लो कि मैंने एक ड्राइंग, मुझे एक ड्राइंग बनाना है। मान लो मुझे एक ड्राइंग बनाना है, तो मैंने ड्राइंग बनाने के लिए मैंने पेंसिल चूज किया, मैंने यहाँ से साइज चूज किया, मैंने यहाँ पे क्रेयॉन चूज किया। मान लो यहाँ पे मैंने रेड कलर चूज किया और मैं यहाँ पे ड्राइंग करने लगा। तो मैंने यहाँ पे ड्राइंग करना शुरू कर दिया।
तो DRAWING करना शुरू कर दिया मैंने, इस तरीके से मैंने DRAWING किया। देखो अभी मेरा दूसरा वाला पत्ता सही से नहीं बना है, इसमें गलती हो चुकी है, ये सही से नहीं बना है। मैं चाहता हूँ कि अभी क्या करूँ, मैं अगर इरेज करूँगा तो बहुत समय लेगा, पर मैं चाहता हूँ कि ये पूरा पोर्शन ही मिट जाए। तो पूरे पोर्शन को मिटाने के लिए मैं अगर UNDO करूँगा तो ये पूरा पोर्शन वापस चला जाएगा। अभी मेरे पास जहाँ तक मुझे अच्छा लगा उसके बाद से मैं कंटिन्यू कर सकता हूँ और उसे मैं दोबारा सही से इस तरीके से बना सकता हूँ। समझ में आया? इस तरीके से मैं अगर चाहता हूँ कि किसी भी स्टेप को वापस जाने के लिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं UNDO कर सकता हूँ। मान लो कि मुझे ये दोनों स्टेप नहीं चाहिए, फिर से मैंने UNDO किया, फिर से मुझे लगा नहीं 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 ये वाला अच्छा बना था, मुझे वापस चाहिए, तो मैं इसे क्या कर सकता हूँ, REDO कर सकता हूँ। REDO करने से वापस आ जाएगा। तो ये UNDO और REDO हमारे लिए बहुत यूजफुल होता है और इसे हम लोग पेंटिंग में यूज कर सकते हैं in some particular way. Hopefully तुम्हें ये वाला पोर्शन भी समझ में आ चुका होगा, that is undo and redo option. अभी इसके बाद मैं तुम्हें नेक्स्ट ऑप्शन सिखाने वाला हूँ, that is all about rotate और फ्लिप अ DRAWING. अभी एक DRAWING को किस तरीके से हम लोग रोटेट करेंगे। रोटेट का मतलब होता है उसे हम लोग किस तरीके से घुमाएँगे। जैसे कि मान लो कि मैंने अभी एक इमेज को ओपन किया है, तो ये मेरा इमेज हो गया जिसे मैं ओपन करना चाहता हूँ। This is my image, ठीक है। मैंने इस इमेज को ओपन तो किया, पर इमेज को ओपन करने के बाद मुझे लगा कि नहीं, ये इमेज को मुझे थोड़ा सा घुमाना है, ये सही नहीं हो रहा। तो इसे घुमाने के लिए first of all what you can do is that कि तुम पहले इमेज को सेलेक्ट कर लो। जैसे ये जो पोर्शन ऑफ इमेज था तुम इसे सबसे पहले सेलेक्ट कर चुके हो। एज सुन एज तुम्हारा इमेज सेलेक्ट हो चुका है, तुम इस इमेज को आसानी से मूवमेंट भी करा सकते हो। तो मैंने इसको पेज के यहाँ पे रख दिया है। अब इसके बाद मैं चाहता हूँ कि इस इमेज को मैं थोड़ा सा घुमाऊं, थोड़ा सा टेढ़ा करूँ। तो यहाँ पे रोटेट ऑप्शन तुम्हें दिख रहा होगा, सभी बच्चे रोटेट ऑप्शन देख पा रहे हैं। तो मैं रोटेट में अगर क्लिक करूँगा, देखो मेरे पास यहाँ पे पाँच ऑप्शन है रोटेट करने का। अभी रोटेट करने का पहला ऑप्शन है कि 90 डिग्री के हिसाब से घुमाओ। तो पहला वाला ऑप्शन चूज करने से मेरा पिक्चर देखो ऐसा घूम गया। फिर से मैं उसे चाहता हूँ कि 90 डिग्री के हिसाब से घुमाओ, तो ये पिक्चर देखो फिर से वापस आ गया। फिर से मैं उसे चाहता हूँ कि 180 डिग्री के हिसाब से घुमाओ, देखो ये पिक्चर एकदम उल्टा हो गया। फिर से मैं चाहता हूँ कि इसे सीधा करूँ तो ये वापस आ गया, पर ये उल्टा वापस आया है। फिर से मैं उसे क्या करूँगा, फ्लिप करूँगा उल्टे तरीके से, देखो ये उल्टा हो चुका है। और फ्लिप हॉरिजॉन्टल में ये सीधा फ्लिप होगा। और इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी इमेज को इस तरीके से घुमा सकते हैं। It actually depend upon our requirement कि हम लोग इमेज को किस तरीके से घुमाना चाहते हैं और उसे किस तरीके से पुटअप करना चाहते हैं। तो ये वाला जो ऑप्शन जो मैंने तुम्हें करके दिखाया, that is all about rotate. और रोटेट वाला हमें करना पड़ सकता है because हम लोग कोई भी फोटो तब बनाते हैं तो हमें रोटेट भी करने की जरूरत पड़ती है। चलो अभी मैं तुम्हें रोटेट का एक लाइव एग्जाम्पल दिखा देता हूँ कि किस तरीके से करना रोटेट पॉसिबल है। मान लो तुमने एक DRAWING बनाया, तो drawing is something like this.
The drawing is something like this. सबसे पहले मैं तुम्हें ड्राइंग बना के दिखाता हूँ। The drawing is something like this. मैंने ये वाला पोर्शन बनाया। मैं इसी के बहुत सारे पोर्शन बनाना चाहता हूँ पर बिना ड्राइंग किए। मैं कैसे बना पाऊंगा? फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इस पिक्चर को सेलेक्ट किया, मैंने इस पूरे पिक्चर को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पे रोटेट में गया, मैंने सबसे पहले इसे कॉपी किया। कॉपी करने से इंपॉर्टेंट because इसको डुप्लीकेट बनाना चाहता हूँ, तो सबसे पहले मैंने इसे कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैंने इसे हेलो बच्चों, तो अभी मैं इस वाले पोर्शन में तुम्हें रोटेट और फ्लिप और ड्राइंग वाला पोर्शन दिखाऊंगा। आ, उसके लिए मैंने लास्ट वाले क्लास में कंटिन्यू कर रहा था ऑल अबाउट एन इमेज। मैं तुम्हें दोबारा शुरू से करके दिखाना चाहता हूँ। मान लो कि फर्स्ट ऑफ ऑल तुमने ये वाला बनाया है, तुम चाहते हो कि ऐसे ही बहुत सारा पोर्शन बनाओ पर बिना ड्राइंग किए। तुम्हें सेम टू सेम ऐसा ही चाहिए बट बिना ड्राइंग किए तुम उसे करना चाहते हो। तुम अगर बिना ड्राइंग करके सेम टू सेम ऐसा चाहते हो बहुत सारा, तो तुम क्या कर सकते हो, सबसे पहले रेक्टेंगुलर सेक्शन में जाओ और पहला वाला ऑप्शन चूज करो। तो एज सुन एज तुम पहला वाला ऑप्शन चूज करोगे तुम इस तरीके से देख पाओगे और उसको तुम सबसे पहले कॉपी कर लो। एज सुन एज तुमने कॉपी कर लिया तुम उसे पेस्ट कर सकते हो। तो देखो इसका डुप्लीकेट तैयार हो चुका है। पर डुप्लीकेट तो तैयार हो चुका है पर वो एग्जैक्टली सेम टू सेम बना है। पर मैं चाहता हूं कि ये वाला पोर्शन यहां से इस तरीके से फूल जैसा निकला है, तो मुझे इस वाले पिक्चर को क्या करना पड़ेगा, रोटेट कराना पड़ेगा। तो रोटेट कराने के लिए मुझे यहाँ पे पहले वाले रोटेट ऑप्शन में जाना पड़ेगा और मैं उसे अलग-अलग तरीके से रोटेट कराऊंगा। मुझे अगर right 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 side right hand side में उसे मूवमेंट कराना है तो राइट 90 करूंगा। तो देखो बेटा ये 90 डिग्री किसके हिसाब से ये रोटेट हो चुका है, समझ में आ रहा है ना। उसी तरीके से मैं दूसरा पोर्शन भी चाहता हूं जो कि उसके जैसे ही होना चाहिए। तो फिर से मैं क्या करूंगा, मैंने कॉपी किया था, मैंने पेस्ट किया, तो देखो दोबारा वापस आ गया। अभी मैं चाहता हूं कि ये वाले पोर्शन को भी मैं क्या करूं, रोटेट करूं। तो रोटेट करने के लिए मैंने ऐसा चूज किया और मैंने लेफ्ट 90 चूज किया। देखो ये वाला पोर्शन भी इस तरीके से रोटेट हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग सेम पिक्चर को अलग-अलग तरीके से रोटेट करा सकते हैं, डिपेंड अपॉन अस। ठीक है, हम उसे अलग-अलग तरीके से रोटेट करा सकते हैं। मैं इसका तुम्हें और भी सिंपल एग्जांपल दिखाऊंगा रोटेशन करने का। मान लो कि हमारे पास यहाँ पे तुमने एक बॉल बनाया है, दिस इज द बॉल, और तुमने क्या किया है, इस बॉल में दो अलग-अलग कलर किए हैं। जैसे मैं तुम्हें अभी रोटेशन का कंसेप्ट समझाने के लिए मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ। मानो चार अलग-अलग हमने कलर किए हैं बॉल में, तो दिस इज द वन. तो चार अलग-अलग हमने बॉल में कलर किए हैं। तो अभी तुम बच्चे कलर कर सकते हो, मैं ये चीज तुम्हें दिखा रहा हूँ ताकि मैं तुम्हें समझा सकूं। ठीक है, ये वाला पोर्शन जस्ट ओनली तुम्हें समझाने के लिए किया जा रहा है ताकि तुम्हें रोटेशन का कंसेप्ट समझ में आ जाए। मैंने दूसरे वाले पोर्शन पे दूसरा कलर कर दिया ताकि तुम्हें रोटेशन समझ में आ जाए कि एक्चुअली ये पिक्चर घूमता किस तरीके से है, ताकि तुम्हें उसका नॉलेज मिलने लगे। तो दैट इज वाई मैं उसे रोटेट कराना चाहता हूँ। तो तुम देख पा रहे हो कि हमारे सामने एक बॉल है जिसमें चार कलर है, रेड, येलो, ब्लू और व्हाइट। तो अभी मैं इस सेम पिक्चर को रोटेट कराना चाहता हूँ। तो रोटेट अगर मैं कराना चाहूंगा तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुम इस पिक्चर को सेलेक्ट कर लो। तो देखो मैंने पिक्चर को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करके मान लो कि मैंने उसे कॉपी भी किया।
कॉपी हो जाने के बाद मैंने उसे पेस्ट भी किया, तो देखो इसका डुप्लीकेट तैयार हो चुका है। पर मैं चाहता हूं कि इसमें कलर जो है वो पहले जैसा ना रहे, रेड के जगह व्हाइट आ जाए, व्हाइट के जगह येलो, येलो के जगह रेड आ जाए, रेड के जगह तुम्हारा दूसरा कलर आ जाए, लाइक this only. हम चाहते हैं कि दूसरा कलर हो तो उसे रोटेट करा देंगे। तो रोटेट कराने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इमेज को चूज किया, सेलेक्ट किया और मैंने रोटेट 90 किया। देखो ये इमेज देखो पूरा उल्टा हो गया। उस तरीके से फिर से मैंने उसे रोटेट 90 किया तो देखो ये इमेज तुम्हारा पूरा उल्टा हो गया। उस तरीके से हम लोग अगर इसे रोटेट करेंगे तो पिक्चर अपने हिसाब से देखो मूवमेंट करने लगेगा। देखो अभी ये दोनों पिक्चर जो है सेम टू सेम पिक्चर ही है, पर यहाँ का ब्लू यहाँ चला गया है, यहाँ का येलो इधर चला गया और यहाँ का रेड इधर चला गया और यहाँ का व्हाइट इधर चला गया। तो हमें बहुत सारे पिक्चर में रोटेट कराने की जरूरत पड़ती है because हम सेम पिक्चर नहीं दोबारा बनाना चाहते। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, we can go for a rotation option. तो रोटेशन से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अलग-अलग एंगल्स के हिसाब से घुमा सकते हैं। हम उसे 90 डिग्री लेफ्ट में घुमा सकते हैं, 90 डिग्री राइट में घुमा सकते हैं, हम उसे 1 डिग्री, 180 डिग्री के हिसाब से घुमा सकते हैं। वर्टिकल, वर्टिकल मतलब तुम उसे सीधा लंबा खड़ा होके भी घुमा सकते हो, हॉरिजॉन्टल मतलब चौड़ा करके भी घुमा सकते हो। बेटा तुम तब ये मैथ्स में पढ़ोगे क्लास 5 में, तुम्हें एंगल्स के बारे में समझ में आ जाएगा। अभी तुम फिलहाल क्लास 3 में हो इसलिए तुम्हें एंगल्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, पर मैं जस्ट ओनली तुम्हें इतना ही बताना चाहता हूँ कि इस रोटेट ऑप्शन से हम लोग एक पर्टिकुलर इमेज को अपने हिसाब से घुमा सकते हैं टू डिफरेंट एंगल्स। ठीक है, that is all about the rotation option in front of us. Hopefully तुम्हें रोटेशन समझ में आ गया होगा। अभी रोटेशन के बाद हम लोग रिसाइज भी करते हैं। रिसाइज का मतलब होता है कि पिक्चर को छोटा या बड़ा करना। तो रिसाइज करने के लिए मान लो कि मैं तुम्हें एक पिक्चर को रिसाइज करके दिखाऊंगा। मान लो कि मैंने एक पिक्चर को ओपन किया, तो ये मेरा पिक्चर हो गया जिसे मैंने ओपन किया। मैं चाहता हूं कि इस पिक्चर को मैं रिसाइज करूं। रिसाइज मतलब इसको मैं छोटा करूं। तो रिसाइज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले पिक्चर को तुमने सेलेक्ट कर लिया तो पिक्चर तुम्हारे सामने सेलेक्ट हो चुका है। अभी तुम अगर इसे रिसाइज करना चाहते हो तो तुम देख पाओगे कि रोटेट के जस्ट ऊपर रिसाइज ऑप्शन तुम्हें दिख रहा है। तो एज सुन एज तुम रिसाइज में क्लिक करोगे वो तुमसे पूछेगा कि तुम उसका न्यू हाइट और लेंथ और ब्रेथ कितना चाहते हो या हाइट और विड्थ कितना चाहते हो। हॉरिजॉन्टल मतलब इस तरीके से चेंज होगा और वर्टिकल मतलब इस तरीके से चेंज होगा। ठीक है, तो अभी मैं क्या कर सकता हूँ, हॉरिजॉन्टल मतलब ये जो लंबा वाला जो पोर्शन था, ये जो ऑलरेडी 100 दिया हुआ है और वर्टिकल पोर्शन जो 100 दिया हुआ है, मैं इसके वैल्यूज को चेंज कर सकता हूँ। जैसे मैं अगर इसके वैल्यूज को अभी यहाँ पे 50 कर दूंगा और वर्टिकल वाला जो मेरा वैल्यू है इसको मैं अगर चेंज करके तुम्हारा फिफ्टी जो था मैंने नॉर्मली 50 किया तो देखो ये पिक्चर तुम्हारा छोटा हो गया। उस तरीके से मैं ये पिक्चर को मैं छोटा या बड़ा कर सकता हूँ रिसाइज ऑप्शन से। फिर से मैंने इसमें क्लिक किया, मैंने इसमें 200 कर दिया तो देखो ये पिक्चर जो है नॉर्मल तरीके से और भी बड़ा हो गया। तो लाइक this only हम लोग अगर रिसाइज ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो हम लोग अपने हिसाब से किसी भी पिक्चर को कोई भी साइज यहाँ पे दे सकते हैं। It actually depend on us कि हम लोग इस पिक्चर को कितना बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो जैसे कि देखो अभी मैंने जब 250 किया तो मेरा पिक्चर बहुत ज्यादा ही बड़ा हो गया और वो पूरा यहाँ पे स्क्रीन के हिसाब से वापस चला गया था। मैं तुम्हें दोबारा दिखाता हूँ। जैसे ये वाला पिक्चर को मैंने इस तरह से सेलेक्ट किया था और मैंने इसे रिसाइज करने की कोशिश की और मैंने यहाँ पे साइज को बदल के कर दिया 150। देखो साइज 150 हो चुका है। तो अभी देखो मेरा पिक्चर क्या हो गया, बड़ा हो चुका है। तो ये रिसाइज हो गया, मतलब छोटा पिक्चर था पर अभी वो बड़ा हो चुका है। उस तरीके से इस वाले पिक्चर को मुझे अगर छोटा करना है तो रिसाइज ऑप्शन में जाके इसके वैल्यू को और भी कमा दूंगा। जैसे मैंने 20 कर दिया तो इसके हिसाब से देखो ये पिक्चर और भी छोटा हो चुका है। तो अभी मैं किसी भी इमेज को छोटा या बड़ा कर सकता हूँ with the help of resize image. तो अगर हम लोग ऐसा क्यों करना चाहते हैं, because कभी-कभी हम लोग ड्राइंग बनाते हैं और ड्राइंग बनाने के बाद हमें फील होता है कि नहीं ये, ये ड्राइंग इतना बड़ा कैसे बन गया, हमें इसे और भी छोटा करना है, तो रिसाइज हम कर सकते हैं। हम लोग मोस्टली रिसाइज ऑप्शन बहुत ही पर्पसफुल रहता है डिफरेंट ऑप्शंस के लिए भी, बट रिसाइज का मतलब होता है किसी भी पिक्चर को हम लोग अलग-अलग साइज के हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। That is all about resize option. Hopefully बेटा तुम्हें रिसाइज ऑप्शन भी समझ में आ चुका है। उसके अलावा नेक्स्ट चीज जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ that is all about skew a drawing. देखो बेटा ये वाला थोड़ा सा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, स्क्यू, SKEW वाला ऑप्शन, ये हमने पहले नहीं किया है। तो SKEW वाला ऑप्शन मैं तुम्हें पहले एक बार दिखाना चाहता हूँ। मान लो ये तुम्हारा ओरिजिनल इमेज है और, अ, इस वाले इमेज को तुमने सबसे पहले सेलेक्ट कर दिया। इस वाले इमेज को तुम क्या करना चाहते हो, SKEW करना चाहते हो। तो सबसे पहले तुम रिसाइज वाला ऑप्शन में जाओ। अ, रिसाइज वाला ऑप्शन में जाने के बाद देखो यहाँ पे SKEW वाला ऑप्शन तुम्हें मिल रहा है, SKEW डिग्री, SKEW डिग्री। यहाँ पे तुम्हें मैथ्स आना चाहिए because the reason is that कि SKEW का मतलब ये तुम्हें घुमा देगा इस वाले पिक्चर को कुछ एंगल के हिसाब से। तो जैसे कि यहाँ पे SKEW डिग्री 0 डिग्री दिया हुआ है, इसे अगर मैं 20 डिग्री कर दूंगा वर्टिकल एंड 20 डिग्री में अगर इसको हॉरिजॉन्टल कर दूंगा तो देखो मेरा नया इमेज कैसा बन जाएगा। देखा ये वाला इमेज तुम्हारा किस तरीके से टेढ़ा हो चुका है। ये ओरिजिनल इमेज कुछ ऐसा सीधा था, पर अभी मैंने उसे SKEW किया तो ये इमेज थोड़ा सा टेढ़ा हो चुका है, लाइक this only, ये थ्री डी इमेज जैसा बन चुका है। उस तरीके से मैं रिसाइज इमेज में जा सकता हूँ और मैं SKEW के वैल्यू को अगर मैंने मान लिया कि 50 और 10 किया तो ये इमेज मेरा किस तरीके से चेंज हो चुका है। तो SKEW ऑप्शन से मैं किसी भी इमेज को इस तरीके से चेंजेस कर सकता हूँ। आ, उसे मैं ROTATE भी अगर कराना चाहूंगा तो ROTATE भी करा सकता हूँ। तो rotation as well as resize option बहुत सारे बहुत तरीके से यूजफुल होते हैं। उस तरीके से अभी मैंने तुम्हें बताया कि रिसाइज से हम लोग साइज को बड़ा या छोटा कर सकते हैं और SKEW से हम लोग उस इमेज को घुमा सकते हैं अप टू सर्टेन एंगल।